नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आप सभी के डिमांड पर क्लास 12 का मैप यानी मानचित्र से संबंधित जो भी सवाल पूछे जाएंगे वो सभी सवालों के जवाब जो है आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे, बिल्कुल आसान और स्पष्ट भाषा में। तो एक एक चीज को आप लोगों को बारीकी से फिगर के साथ, डिटेल के साथ बताया जाएगा। तो अगर चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और जल्दी जल्दी अपने फ्रेंड्स के बीच हर एक ग्रुप पे इसको शेयर कर दीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और आप सबके लिए और भी बेहतरीन वीडियोस ला पाऊं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का सबसे पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं जो आप लोगों के मॉडल पेपर में दिया गया है, जो इस बार के मॉडल पेपर में दिया गया और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और दोस्तों अगर एक क्वेश्चन ये आपका सही होता है तो एग्जाम में डायरेक्ट आपको पांच मार्क्स दिलाने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से करके आइएगा, एक एक चीज को आप लोगों को डिटेल के साथ बताया जाएगा। तो पहला जो आप लोगों को मॉडल सेट का क्वेश्चन दिया गया दोस्तों, ये आपका दिया गया पोर्ट यानी पतन से संबंधित क्वेश्चन दिया गया है। तो आपका पहला दिया गया कौन सा पोर्ट दिखाने के, कोची पोर्ट, फिर पारादीप, फिर कलकत्ता, फिर आपका दिया गया विशाखापट्टनम, फिर मुंबई। ठीक है, इनको आपको जो है भारतीय मानचित्र पे आपको दिखाना है। तो चलिए एक एक को हम लोग शो करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों के सामने स्क्रीन पर भारत का मानचित्र दिखाई दे रहा है। अब एक एक को जो हम लोग जो है पोर्ट्स को शो करेंगे। ठीक है, तो एक एक पतन को हम लोग शो करते हैं। सबसे पहला जो दिया गया आप लोग देखें सवाल में क्या दिया गया था दोस्तों, कौन सा पोर्ट दिया गया था, कोची पोर्ट। कौन सा पोर्ट दिया गया, Kochi port. Kochi port A पे है दोस्तों, तो हम लोग कोची पोर्ट दिखा के ए लिख देंगे। ठीक है, वहां पे तो चलिए हम लोग दिखाते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई मिल रहा होगा कोची पोर्ट। ठीक है, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ जो है दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं केरला की तरफ में जो है आपका है केरला में कोची पोर्ट। तो यहाँ पे आप लोग को ऐसे लोकेट कर देना है और एरो देके दिखाना है। और ये कौन वाला का आंसर दिए दोस्तों, ए का, तो यहाँ आप ए लिख दीजिएगा ब्रैकेट पे। ठीक है, उसके बाद दूसरा पे था दोस्तों आपका पारादीप। तो पारादीप जो है यहाँ पे आप दिखा दीजिएगा, जस्ट उड़ीसा के पास जो है आपका है पारादीप। तो पारादीप लिख के आप यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दीजिएगा, ये किसका आंसर दिया, आप बी का आंसर दिए। फिर पारादीप के बाद दोस्तों था आपका कलकत्ता, क्या था, कलकत्ता। तो कलकत्ता जो है आपका सी पे था, तो आप सी पे दिखा दीजिएगा। और लास्ट जो था दोस्तों इसके बाद था आपका सी के बाद डी नंबर पे था आपका विशाखापट्टनम, तो आप जो है विशाखापट्टनम दिखा दीजिएगा आंध्र प्रदेश के पास। ठीक है, और यहाँ पे हो गया आपका मुंबई जो है कहाँ है दोस्तों, मुंबई पोर्ट है आपका महाराष्ट्र पे, तो यहाँ पे मुंबई दिखा के लास्ट जो लिख दीजिएगा कौन सा नंबर, ई नंबर। तो जहाँ पे जो आंसर लिखिएगा उसका जो है नंबरिंग भी अच्छे से कर दीजिएगा ताकि एग्जामिनर को जो है आंसर खोजने में दिक्कत ना हो और एग्जामिनर जो है अच्छा और स्पष्ट देख के आपको फुल मार्क्स वहीं पे दे दे। ठीक है, चलिए एक एक चीज़ को हम लोग को और बारीकी से समझते हैं, बेसिक जो मैप है उसको भी देख के हम लोग समझ लेते हैं। दोस्तों अब जो हम लोग मानचित्र से जो भारत का मानचित्र है उससे संबंधित कुछ बेसिक क्वेश्चन जो आप लोग को पूछे जाते हैं, लेकिन स्टूडेंट जो है हड़बड़ी में गड़बड़ी करके आते हैं, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा होगा, तो क्वेश्चन में जो है आपको दिख रहा है क्या कि एक मानचित्र दिया गया और उसमें आपको पड़ोसी देश दिखाई मिल रहा है। तो भारत के पड़ोसी देश को कैसे याद रख सकते हैं दोस्तों, एक ट्रिक से याद रख सकते हैं हम लोग, आसान ट्रिक है। क्या ट्रिक है, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, बचपन में एमबीए किया, बचपन में क्या किया, एमबीए किया, ठीक है, पढ़ाई किया, प्यार नहीं, ठीक है, बचपन में एमबीए किया, ठीक है, बचपन का प्यार नहीं। तो यहाँ बचपन में क्या किया हमने, पढ़ाई किया, एमबीए किया, तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों ब से हो जाएगा आपका बांग्लादेश। दोस्तों ये जो ट्रिक है ये आपको जो है एरिया वाइज बताता है। तो बांग्लादेश जो है भारत का पड़ोसी देश है और आपका ये बॉर्डर जो है सबसे ज़्यादा शेयर करता है। अगर आप एक स्प्रिंग को देखिएगा दोस्तों तो स्प्रिंग देखने में छोटा लगता है, लेकिन जब आप उसको पूरा खींचिएगा तो वो पूरा लंबा निकल जाता है, ठीक है। उस तरह से देख सकते हैं यहाँ बांग्लादेश देखने में तो लग रहा है कि भारत का पड़ोसी देश में छोटा लगता है, लेकिन दोस्तों एक्चुअल में ये सबसे लंबा बॉर्डर शेयर करता है इंडिया के साथ, ठीक है। तो पहला आपका जो है लेंथ में कौन आ जाएगा, बांग्लादेश, ठीक है, पड़ोसी देश। फिर आपका च से हो जाएगा चाइना यानी चीन, फिर आपका प से हो जाएगा आपका पाकिस्तान, ठीक है। फिर नौ से यहाँ जो है आपका दोस्तों क्या हो जाएगा, नेपाल। फिर आपका जो यहाँ पे देख रहे हैं एम, ये जो एम है दोस्तों, ये एम बता रहा है आपको किसको, म्यांमार को, किसको बता रहा है, म्यांमार को। फिर यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग बी, ये जो बी है और एक बी किसको बता रहा है, भूटान को, किसको बता रहा है, भूटान को। और ये लास्ट देख रहे हैं दोस्तों अफगानिस्तान, जो थोड़ा सा बॉर्डर शेयर करता है इंडिया के साथ, ये हो गया आपका अफगानिस्तान। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग जो है भारत के पड़ोसी देशों के नाम को आप याद करके रख सकते हैं। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था दोस्तों, तो इस ट्रिक से आप लोग इसको याद करके रख सकते हैं, ठीक है। अब बहुत बार पूछा जाता है कि भारत के बीचों बीच से जो है साढ़े तेईस डिग्री का कर्क रेखा पार होती है, तो किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, तो आप तो देख के बोल दोगे, लेकिन इसको भी एक ट्रिक से याद रख सकते हैं हम लोग। क्या याद रख सकते हैं, मित्र पर गमछा झाड़, मित्र पर क्या करना है, गमछा झाड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मी से हो जाएगा आपका मिजोरम, मी से क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे आपका मिजोरम हो जाएगा। त्र से हो जाएगा आपका त्रिपुरा हो जाएगा, मिजोरम और त्रिपुरा हो गया। प से हो जाएगा आपका यहाँ पे कौन सा राज्य दोस्तों, पश्चिम बंगाल, यहाँ पे कौन सा राज्य हो जाएगा, पश्चिम बंगाल। फिर र से हो जाएगा आपका यहाँ दोस्तों राजस्थान, ठीक है। ग से हो जाएगा आपका गुजरात, गमछा में ग से हो जाएगा गुजरात। फिर मध्य प्रदेश, यहाँ म से मध्य प्रदेश। फिर यहाँ जो है दोस्तों आपका छत्तीसगढ़ और लास्ट जो है आपका यहाँ झारखंड, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी राज्यों के नाम याद रख सकते हैं, जिससे होकर भारत से जो कर्क रेखा गुजरी है वो कौन कौन से राज्यों से होकर गुजरी है, तो इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। मित्र पर गमछा झाड़, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ठीक है। आसान था। तो ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस थे जो आप लोग का जानना जरूरी है, ताकि आप लोग जो है कोई घुमा क्वेश्चन पूछे या इजी क्वेश्चन दे दे तो छोड़ के नहीं आइएगा, ठीक है। तो चलिए आगे के हम लोग और भी कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं जो आप लोग के डायरेक्ट वहां से सवाल पूछे जाएंगे। दोस्तों प्रीवियस ईयर में जो आपका क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, भारत के मानचित्र में निम्नांकित को दर्शाइए। पहला आपको दिया गया गंगा रिवर दर्शाने के लिए, फिर अरेबियन सी यानी अरब सागर दर्शाने के लिए, फिर मुंबई, फिर कलकत्ता, ठीक है, यानी आपको राज्य को भी दर्शाने के लिए बोला गया। तो दोस्तों हम लोग आसानी से इसको दर्शा सकते हैं। यहाँ पे आपको भारत का मानचित्र दिख रहा होगा। तो सबसे पहले हमें दिया गया गंगा नदी, तो गंगा नदी आप दिखा दीजिएगा इस तरह से, ठीक है। गंगा नदी जो है आप जानते हैं उत्तराखंड से होते हुए उत्तर प्रदेश से फिर आपका इधर जो है थोड़ा सा हिस्सा झारखंड से टच करता है। यहाँ पहले हो गया आपका उत्तराखंड के गोमुख से जो है गंगा नदी निकलती है। कहाँ से निकलती है? गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? उत्तराखंड के गोमुख से होता है। फिर ये सीधा पहुँचती है कहाँ? उत्तर प्रदेश से बहते हुए फिर आपका बिहार, झारखंड, ठीक है, फिर पश्चिम बंगाल से होते हैं, फिर जाके वो बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है, ठीक है। तो ये आप बंग आप दिखा दीजिएगा गंगा गंगा नदी को इस तरह से, ठीक है, डॉट डॉट देके। फिर आपका दिया गया था दोस्तों क्या, गंगा नदी के बाद दिया गया था आपका क्या, अरब सागर। तो दोस्तों आप जो है यहाँ जानते हैं कि भारत के जो है आपका पूरब की तरफ है आपका बंगाल की खाड़ी और पश्चिम की तरफ है आपका अरब सागर। तो आप अरब सागर यहाँ दिखा दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्या दिया गया था आपका देख सकते हैं, नेक्स्ट दिया गया मुंबई। तो मुंबई कहाँ है? महाराष्ट्र पे है। और मुंबई पे जो आप मुंबई पोर्ट को भी अभी दिखाएं तो यहाँ पे आपका हो जाएगा मुंबई, ठीक है। फिर आप लोग नंबरिंग कर दीजिएगा दोस्तों, जो जिसके बाद है उसका नंबरिंग दिखा दीजिएगा। लास्ट क्या है? कलकत्ता। तो कलकत्ता कहाँ है? वेस्ट बंगाल में है, यहाँ पे आप कलकत्ता दिखा दीजिएगा, ठीक है। ये चार नंबर पे था तो आप चार लिख सकते हैं, डी था तो डी लिख दीजिएगा, जो क्वेश्चन में दिया गया वही लिखिएगा। जैसे यहाँ पे कलकत्ता का दिया गया है कौन सा नंबर, चार नंबर, तो आप चार नंबर कलकत्ता लिख के यहाँ क्या लिख दीजिएगा, चार नंबर लिख दीजिएगा इस तरह से, ठीक है, ताकि एग्जामिनर को कोई दिक्कत ना हो। चलिए आगे हम लोग और भी क्वेश्चंस को देख लेते हैं जो आप लोग के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। दोस्तों ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये आप लोग का सब्जेक्टिव में भी दिया जा सकता है और आपका मैप वर्क में भी दिया जा सकता है, क्योंकि आप लोग का ऑब्जेक्टिव में ज्यादा करके इसको फोकस किया गया। तो स्वर्णिम चतुर्भुज जो है वो क्वेश्चन पूछा गया, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। तो दोस्तों ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल होता क्या है और इसका व्यापार पर क्या प्रभाव पड़ता है, याद रखिएगा। स्वर्ण चतुर्भुज राजमार्ग एक का एक नेटवर्क है। राजमार्ग यानी आपका सड़क जो है मार्ग का एक आपका क्या है, नेटवर्क है, जो देश को चार प्रमुख महानगरों से क्या करती है, जोड़ती है। तो चार प्रमुख महानगर कौन कौन सा है आप सभी को मालूम है दोस्तों। पहला है आपका क्या, दिल्ली, फिर दिल्ली यानी दिल्ली, फिर आपका उत्तर में हो, उत्तर साइड में जो हो गया आपका दिल्ली, दक्षिण की तरफ हो गया आपका चेन्नई, कलकत्ता हो गया आपका पूरब की तरफ और पश्चिम की तरफ आपका हो गया मुंबई। तो इन चार महानगरों को दिल्ली, चेन्नई, कलकत्ता, मुंबई, इन चार महानगरों को आपस में जोड़ती है, जिससे एक चतुर्भुज बनता है। कैसा आकार बनता है दोस्तों? चतुर्भुज बनता है, इसलिए इसका नाम गोल्डन चतुर्भुज यानी स्वर्णिम चतुर्भुज रखा गया है। और इसके निर्माण में इसे जो है इन महानगरों के बीच की दूरी में कमी के साथ साथ यातायात जो है वह भी कम हो गया, यानी आपको ट्रेवल करने के लिए जो खर्च होता था वो भी कम हो गया, ठीक है। तो जो बातें मैंने बताई वो सभी यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा गया, इसको आप लोग इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स इसको नोट कर लीजिएगा। अब थोड़ा इमेज में हम लोग चलते हैं, ठीक है। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का बात किए तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल आपने देखा कि क्या क्या पढ़ा। सबसे पहले हम लोग फिर से जाते हैं, उत्तर की तरफ आपका क्या था दोस्तों, नॉर्थ की तरफ आपका दिल्ली, तो हम लोग दिल्ली पे चलते हैं। चलो दिल्ली, ठीक है, चलो दिल्ली का नारा किसने दिया था दोस्तों, बताइएगा कमेंट करके। चलिए यहाँ भी देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया दिल्ली, तो सबसे पहले हम लोग उत्तर की तरफ दिल्ली, ठीक है, उत्तर की तरफ दिल्ली के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्या दिया गया, दक्षिण की तरफ आपका चेन्नई, दक्षिण की तरफ चेन्नई, पूरब की तरफ आपका हो गया कलकत्ता और पश्चिम की तरफ मुंबई। तो सबको दिखा देते हैं। सबसे पहले हम लोग दिखाते हैं दिल्ली को।
तो उत्तर की तरफ दिल्ली आपका, फिर हो गया दक्षिण की तरफ चेन्नई, दक्षिण की तरफ कौन सा दोस्तों? चेन्नई। फिर आपका हो गया पूरब की तरफ हो गया कलकत्ता और पश्चिम की तरफ हो गया दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मुंबई, पश्चिम की तरफ हो गया आपका मुंबई। तो इस प्रकार इसका जो है चार नेटवर्क आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, आसानी से। एक मिनट कलर चेंज करते हैं। यहाँ पे हो गया पहले उत्तर की तरफ आपका हो गया क्या? दिल्ली, उत्तर की तरफ दिल्ली, दक्षिण की तरफ आपका हो गया चेन्नई, पूरब की तरफ हो गया कलकत्ता और पश्चिम की तरफ हो गया मुंबई। तो इस तरह से देख सकते हैं ये किस आकार को बनाता है, एक चतुर्भुज आकार को बनाते हुए आपको दिख रहा होगा, ठीक है। इसी को कहा गया स्वर्णिम चतुर्भुज कहा गया है, ठीक है। अगर मैप में शो करने के लिए कहा जाए तो आसानी से आप लोग इसको शो कीजिएगा, ठीक है। और आपका अगर फाइव मार्क्स में दिया जाए तो इस तरह से इसका आंसर लिख दीजिएगा और आंसर लिखने के बाद ये मैप आप लोग बना दीजिएगा, ठीक है। अब दोस्तों आप लोग को दिमाग में चल रहा होगा कि सर आखिर आप इस मैप को क्यों चुने, इस पर तो और भी कुछ हमको दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा होगा और उसके बारे में मैंने ऑब्जेक्टिव में बताया हुआ था। इधर की तरफ एक लाइन दिख रहा है और एक इधर की तरफ। चलिए इसको भी हम लोग दोस्तों आगे के जो है क्वेश्चंस में डिस्कस करते हैं। दोस्तों अभी जो मैंने बात किया वो जो मैप पे कि आपका एक ने देखा यहाँ से यहाँ नॉर्थ टू साउथ एक आपको लाइन दिखाई मिला और आपका आपको एक ईस्ट से वेस्ट की ओर एक लाइन दिखाई मिला। तो इसको हम कहते हैं दोस्तों उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम गलियारा, यानी north south and east west corridor कहते हैं। तो या ये दोस्तों क्या है, तो भारत के उत्तर और दक्षिण बिंदु को पूर्व और पश्चिम के बिंदु को आपस में जोड़ने वाला जो है एक क्या है, राजमार्ग है, ठीक है। यह भी एक क्या है दोस्तों, राजमार्ग के अंतर्गत आता है। अब दोस्तों राजमार्ग के अंतर्गत आता है तो उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम गलियारा जो है परियोजना के तहत एन एच फोर्टी फोर और एन एच ट्वेंटी सेवन आता है। याद रखिएगा कौन कौन सा आता है, N H forty four, N H twenty seven आता है, ठीक है। अब दोस्तों ये जो दोनों आपने देखा कॉरिडोर, तो इन दोनों कॉरिडोर का जो एक दूसरे से मिलन होता है वो कहाँ होता है दोस्तों, एक दूसरे से जो मिलन होता है वो झांसी में होता है। कहाँ होता है, इन दोनों लाइन का जो है उत्तर दक्षिण पूरब, ठीक है, और पश्चिम, इन दोनों जो लाइंस हैं, दोनों राजमार्ग का मिलन जहाँ पे होता है वो कौन सा जगह है, झांसी है। कौन सा है, झांसी। ये आपका ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है, सब्जेक्टिव में भी। तो ये दोनों जो है राष्ट्रीय राजमार्ग कहाँ मिलते हैं एक दूसरे से, झांसी में। कहाँ मिलते हैं, झांसी में मिलते हैं। अब पहला हम लोग बात करते हैं उत्तर दक्षिण गलियारा, यानी आपका हो गया उत्तर दक्षिण गलियारा यानी एन एच फोर्टी फोर। इस ये जो आप देखते हैं सड़क राजमार्ग, ये एन एच फोर्टी फोर है जो जम्मू कश्मीर से कहाँ तक, कन्याकुमारी में आपस में प्रवेश करती है। यह भारत का सबसे लंबा राजमार्ग है दोस्तों, राष्ट्रीय राजमार्ग है। एन एच फोर्टी फोर जम्मू कश्मीर से हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के मध्य से होकर तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु तक जाता है। और इसका लंबाई याद रखिएगा तीन हज़ार आठ किलोमीटर। कितना दोस्तों? 3806 किलोमीटर, ठीक है। अब दोस्तों आप बात करते हैं और एक जो है आपका पूरब पश्चिम गलियारा, जिसे हम एन एच ट्वेंटी सेवन कहते हैं। ये कहाँ? आसाम के सिलचर से लेकर गुजरात के पोरबंदर, आसाम के सिलचर से गुजरात के पोरबंदर तक जो है इसका विस्तार है। और इसका अगर लेंथ का बात करें दोस्तों तो इसमें कौन कौन सा स्टेट्स होकर ये गुजरती है, कौन कौन सा राज्य से होकर, तो बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, गुजरात तक जो है ये जाता है। और इसका लंबा है 3507 किलोमीटर। अब दोस्तों इसको हम लोग इमेज से देख लेते हैं। इमेज में अगर जाएं तो यहाँ पे देख सकते हैं, पहले हमने बात किया नॉर्थ टू साउथ, तो नॉर्थ टू साउथ जो है आपने देखा क्या कि श्रीनगर से होते हुए कहाँ तक, कन्याकुमारी तक। श्रीनगर से कन्याकुमारी, कौन सा? नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, यानी आपका उत्तर दक्षिण गलियारा। ये कौन सा है? उत्तर दक्षिण गलियारा, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग आसाम से बात करते हैं, कहाँ से? आसाम से। तो आसाम का कौन सा जगह से? सिलचर से। कहाँ से? सिलचर से कहाँ तक? पोरबंदर। सिलचर से पोरबंदर। तो सिलचर से पोरबंदर जो है दोस्तों ये आपका ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है। ये क्या है? ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, यानी पूरब पश्चिम गलियारा कहेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख लीजिएगा, अगर आपका आंसर में आए तो लिख दीजिएगा और इस मैप को आप लोग शो कर दीजिएगा, आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे के नेक्स्ट क्वेश्चंस को देख लेते हैं। दोस्तों इसके बाद जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये दिया गया आपका वर्ल्ड मैप से रिलेटेड क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में आप लोग से पूछा गया है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग वर्ल्ड मैप को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों टेलीग्राम में भी मैं कुछ मैप आप लोग के बीच शेयर कर दूंगा, क्योंकि टाइम काफ़ी कम है और आप लोग को थोड़ा सा ज़्यादा रिवाइज करके जाना है, तो एक बार आप लोग उसको भी देख के जाइएगा, ठीक है। तो जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया था उसमें आपको दिखाने बोला गया South Africa, Australia, Canada, Sri Lanka और जापान, ठीक है। तो उसको चलिए हम लोग फटाफट दिखा देते हैं वर्ल्ड के मैप में। तो दोस्तों यहाँ पे आपका वर्ल्ड का मैप दिख रहा होगा। तो वर्ल्ड का मैप में आपको शो करने बोला गया था, पहले क्या बोला गया दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका, फिर ऑस्ट्रेलिया ख में, ठीक है। तो पहले हम लोग दक्षिण अफ्रीका दिखा देते हैं। ये हो गया आपका दक्षिण अफ्रीका। यहाँ जो देख रहे हैं ना दोस्तों, ये साउथ अफ्रीका जो है यहाँ पे आपको दिखाई मिल रहा है। तो ये हो गया आपका ए पे, ये पूरा जो है नीचे वाला पोर्शन ये साउथ अफ्रीका का है, ठीक है। तो ये ए हो गया। फिर ए के बाद दोस्तों आपका क्या था, साउथ अफ्रीका के बाद था आपका ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया तो आप जानते हैं सभी, नीचे की तरफ डाउन में है, ठीक है। और यहाँ पे जो है डाउन्स जो है घास पाया जाता है, आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पे हो गया आपका ऑस्ट्रेलिया। ये हो गया आपका कौन सा number, B number. C number पे चलते हैं दोस्तों, क्या दिया गया सी पे, सी पे दिया गया कनाडा और डी पे दिया गया, घ पे दिया गया आपका श्रीलंका। तो सी पे चलते हैं, हो गया आपका सी पे कनाडा, ठीक है, और डी पे हो गया श्रीलंका। कनाडा और श्रीलंका यहाँ पे, कनाडा कहाँ है आपका, उत्तरी अमेरिका में है, नॉर्थ अमेरिका में, आप दिखा दीजिएगा कनाडा यहाँ पे है, ठीक है। फिर आपका दिया गया है, ये हो गया आपका सी नंबर, और डी में दिया गया आपका श्रीलंका। तो श्रीलंका यहाँ पे दिखा दीजिएगा, इंडिया के नीचे वाला जो ये छोटा सा बिंदी जैसा देख रहे हैं वहाँ पे दिखा दीजिएगा, और यहाँ लिख दीजिएगा डी नंबर आपका श्रीलंका, ठीक है, जहाँ श्रीलंका लिखिएगा। अब लास्ट जो है दोस्तों आपका जापान है। जापान तो एकदम जानते हैं, आपका पूरब की तरफ आपका है एकदम कॉर्नर पे यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ आप जापान दिखा दीजिएगा और लास्ट में जो है नंबर ई नंबर यहाँ पे लिख दीजिएगा। तो इस तरह से दोस्तों फाइव मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, यानी आपको जो है वर्ल्ड मैप में अगर आपका अच्छा पकड़ है तो आपका पाँच नंबर कहीं छूटने वाला नहीं है। वर्ल्ड मैप का जो है इमेज मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, वहाँ से एक बार आप लोग सभी देशों के नाम को देख के जाइएगा, ठीक है। चलिए फिर भी मैं आप लोग को कुछ जो है महादेश के नाम और महासागर के नाम को मैं आप लोग को एक बार रिवाइज करा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग के एक महादेश और महासागर दिखाई मेरा, महाद्वीप और महासागर, ठीक है। तो महाद्वीप में अगर बात करें दोस्तों तो ये आप जानते हैं क्या है, एशिया हो गया, ठीक है। एशिया के बाद नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या हो गया, फिर अफ्रीका हो गया, फिर आपका हो गया यूरोप, ठीक है, फिर ऑस्ट्रेलिया। तो ये आप लोग जो है दिखा दीजिएगा सभी महाद्वीप को। फिर महादेश जी भी जो है आप लोग दिखा सकते हैं यहाँ पे। ये जो है आपका इधर और इधर साइड में आपका हो गया प्रशांत महासागर, ये हो गया आपका अटलांटिक महासागर, ठीक है। यहाँ हो गया इंडियन ओशियन यानी हिंद महासागर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे साउदर्न ओशियन हो गया और यहाँ हो गया दोस्तों आर्कटिक ओशियन यानी आर्कटिक महासागर, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग दिखा दीजिएगा आसानी से। तो चलिए अब हम लोग जो है आगे क्वेश्चन को देख लेते हैं, इसको आप लोग एक बार याद रखिएगा कौन कहाँ पे है, ठीक है। और आप जानते हैं कौन, आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि ये जो एशिया और यूरोप को अलग करने वाला जो माउंटेन है, पर्वत है, वो कौन सा पर्वत है जो एशिया को यूरोप से अलग करता है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए आगे के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। अब जो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप लोग का नदी से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो नदी से संबंधित क्वेश्चन आप लोग नदी वाला जो है ऑलरेडी प्रैक्टिस किए हुए हैं क्लास नाइन में, और यहाँ पे भी आप लोगों ने क्लास इलेवन में भी मेरे साथ प्रैक्टिस किया था, ठीक है। तो आप जानते हैं कुछ नदियाँ होती है जो कहाँ गिरती है, आपका अरब सागर में, और कुछ नदियाँ जो होती है बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो जो नदी जो है आपका बंगाल के खाड़ी में गिरती है वो डेल्टा बनाती है, क्या बनाती है, डेल्टा का निर्माण करती है। और जो नदियाँ अरब सागर में गिरती है वो एस्चुरी का निर्माण करती है। तो मैंने बताया था तीन प्रमुख नदी का नाम हमेशा याद रखिएगा। क्या ट्रिक से समानता, क्या ट्रिक से बताया था, समानता ट्रिक से बताया था। तो समानता में क्या बताया था, सा से हो गया आपका साबरमती, स से हो गया आपका साबरमती, मा से हो गया माही, साबरमती के बाद बाही, फिर आपका हो गया नर्मदा, और फिर आपका तास हो गया ताप्ती। तो जो नदियाँ, ये कुछ नदियाँ हैं, चार नदियाँ जो आपका डायरेक्ट कहाँ गिरती है, अरब सागर में गिरती है, और ये जो है एस्चुरी का निर्माण करती है। जबकि इधर में आप देख रहे हैं जितने भी नदियाँ देख रहे हैं ये सभी नदियाँ डेल्टा का निर्माण करती हैं, ठीक है। इसको याद रखिएगा, किसका कहाँ से उद्गम स्थल है वो भी आप लोग एक बार देख के जरूर जाइएगा, ठीक है। तो ये कुछ नदियां हैं, इसको आप लोग अच्छे से तैयारी करके जाइएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या एक बार आप लोग खुद जो है मैप निकाल के तुरंत सुबह सुबह में एक बार रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। खास करके यहाँ तो देख रहे हैं सिंधु नदी है, सिंधु नदी के साथ और बहुत सारे सहायक नदियाँ हैं, रावी, व्यास, झेलम, सतलज, जो भी नदियाँ हैं ये देख लीजिएगा।
फिर यहाँ मानसरोवर झील से जो है और एक नदी निकलती है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है, जिसको जो है आप जानते हैं तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। आप लोग बताइएगा अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को और किस नाम से जाना जाता है? ये भी सीधा जाके आपका कहाँ मिलती है? बंगाल की खाड़ी में मिलती है ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चंस को देख लेते हैं। खास करके नीचे वाले जो है नदी को नाम की याद करके जाइए, कावेरी नदी कहाँ है, कृष्णा नदी कहाँ है, गोदावरी कहाँ है, महानदी कहाँ है, ठीक है, दामोदर नदी कहाँ है, ये सब आप लोग एक बार अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइएगा। जो आप लोग एग्जाम में पूछे जाते हैं Class 12 में, वही मैप मैं यहाँ पे लगा दिया हूँ, आप लोग इस मैप को अच्छे से रिवाइज करके जाइएगा, भारत की प्रमुख नदियाँ, ठीक है। दोस्तों कभी-कभी जो है आप लोगों का मृदा से संबंधित भी सवाल आप लोगों को देखने को मिलते हैं, और मृदा वाला जो चैप्टर है वो आप लोगों ने क्लास 8, आप लोग क्लास 10 और 11th में भी आप लोगों ने देखा था, और ये मैप को आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ये ऑलरेडी आप लोगों का किया हुआ है, कहाँ कैसा मृदा पाया जाता है ये आप लोग इसको भी थोड़ा सा देख के जाइएगा, ठीक है। हालांकि इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन क्या मोड पे जैक का क्वेश्चन सेट किया जाए वो नहीं बताया जा सकता है, लेकिन फिर भी एक बार इसको एक बार आप लोग जरूर देख के जाइएगा, ठीक है, कहाँ किस प्रकार की मृदा पाई जाती है। अब जो क्वेश्चंस आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, ये है आपका बंदरगाह से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है, पोर्ट से संबंधित सवाल है। तो पोर्ट वाला क्वेश्चन आपने देखा कि आप लोग मॉडल सेट में दिया गया है, तो ये कुछ नाम से संबंधित भी दिए गए हैं, ठीक है। जैसे कांडला पोर्ट कहाँ है आप सभी को मालूम होना चाहिए, गुजरात में। मुंबई पोर्ट महाराष्ट्र में है। मारमगांव पोर्ट जो है आपका गुजर-, गोवा में है। न्यू मंगलोर पोर्ट कहाँ है, कर्नाटका में है। कोच्चि कहाँ है, केरल में है। तूतीकोरिन कहाँ है, तमिलनाडु में है। आपका चेन्नई वाला पोर्ट कहाँ है, तमिलनाडु में है। विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है। पारादीप मैंने आप लोगों को प्रैक्टिस कराया, कहाँ दिखाया था पारादीप को, उड़ीसा पे। और हल्दिया और कलकत्ता पोर्ट जो है आपका कहाँ है, आपका वे पश्चिम बंगाल में, ठीक है। यहाँ बंगाल लिखा हुआ, पश्चिम बंगाल याद रखिएगा इसको। चलिए मैप से हम लोग एक एक चीज़ को दिखाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो सवाल यहाँ पे पूछा गया वो आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैप में हम लोग एक एक करके शो करते हैं। अभी हम लोगों ने बात किया कांडला का बारे में, कांडला पोर्ट जो है आप गुजरात में है, दिखा दीजिएगा, ठीक है। फिर आप जानते हैं मुंबई पोर्ट जो है कहाँ, महाराष्ट्र पे है। मारमगांव कहाँ है आपका, गुजरात में है। न्यू मंगलोर कहाँ है आपका, कर्नाटका पे है, ठीक है। फिर आपका कोच्चि कहाँ है, कोच्चि जो है आपका केरल में है, ठीक है। तूतीकोरिन जो है आपका कहाँ है, तमिलनाडु में है। फिर चेन्नई जो है तमिलनाडु में है। विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश पे है। पारादीप आपका हो गया, पारादीप पोर्ट आपका उड़ीसा पे हो गया। और हल्दिया जो है और कलकत्ता पोर्ट ये आपका कहाँ है, वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। तो ये कुछ पोर्ट्स है जो पोर्ट पूछे गए हैं, उसके अलावा कुछ यहाँ पे दिए गए हैं पतन के बारे में, आपका बंदरगाह के बारे में, तो ये आप लोग जो है आसानी से शो कर दीजिएगा। चलिए आगे और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको भी देख लेते हैं। अब दोस्तों कुछ इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स के बारे में देख लेते हैं, मुख्य हवाई पतन। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली। तो दिल्ली एयरपोर्ट का नाम क्या है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है आप जानते हैं, ठीक है। ये कहाँ है, दिल्ली में है, शो कर दीजिएगा। फिर अहमदाबाद एयरपोर्ट गुजरात में है, आप सभी जानते हैं। फिर आपका हो गया मुंबई एयरपोर्ट जिसका नाम क्या है, छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, आपका कहाँ है, मुंबई में, ये सवाल पूछा जाएगा दोस्तों। फिर पानाजी तो जानते हैं कहाँ, गोवा पे है, ठीक है। उसके बाद बेंगलोर आपका कहाँ है, कर्नाटका में है, शो कर दीजिएगा। कोच्चि आपका हो गया केरल में, तिरुवनंतपुरम हो गया आपका तमिलनाडु में, चेन्नई हो गया आपका यहाँ पे चेन्नई दिखा दीजिएगा तमिलनाडु का, और इसका नाम है मीनाकम्बकम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है। फिर हैदराबाद हो गया आपका आंध्र प्रदेश में। कलकत्ता का जो याद रखिएगा एयरपोर्ट का नाम है सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट आपका कलकत्ता में है। और असम में तो जानते हैं क्या है, गुवाहाटी जो है एयरपोर्ट असम में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है एयरपोर्ट्स थे दोस्तों, जिसको आप लोग अच्छे से तैयारी करके जाइएगा ताकि आपका कहीं से भी सवाल पूछे तो छूटे नहीं, ठीक है, क्योंकि पाँच मार्क्स का सवाल है और ये पाँच मार्क्स के लिए इतना मेहनत किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चंस को देख लेते हैं। अब दोस्तों आप जो सवाल देख रहे हैं ये है कपास उत्पादक क्षेत्र कॉटन से रिलेटेड और जूट जो है उत्पादक क्षेत्र से रिलेटेड, ठीक है। तो जूट कहाँ पाए जाते हैं, ये जो ब्लैक ब्लैक शेडेड एरिया देखा दिखाइएगा आप लोग, ये वाला हो जाएगा जूट उत्पादक प्रदेश क्षेत्र हो जाएगा, सॉरी कपास उत्पादक क्षेत्र हो जाएगा ये ब्लैक वाला आप जो दिखा रहे हैं। और यहाँ पे आप जो ये बॉक्स में ये शेडेड वाला एरिया दिखा रहा है इस तरह से, ये आपका है जूट उत्पादक क्षेत्र, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग शो कर दीजिएगा। तो जलोढ़ ये हो गया आपका जलोढ़ मृदा वाला क्षेत्र, ऐसे जो दिखा रहे हैं ये जलोढ़ मृदा क्षेत्र है जो कि आपका पश्चिम बंगाल, आसाम और बिहार, उड़ीसा में देखने को मिलता है। और बाकी जो है कपास किस पे उगती है दोस्तों, काली मृदा पे, और काली मृदा को आप लोग काला काला जैसा बॉक्स करके इसको पेंसिल से ऐसे दिखा दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप लोग का जो कृषि से संबंधित जो सवाल पूछे जाएंगे मैप से रिलेटेड वो भी बता दिया गया। अब आगे हम लोग और भी क्वेश्चन को देख लेते हैं। अब दोस्तों कृषि से संबंधित और कुछ सवाल है जैसे गेहूं उत्पादक क्षेत्र, ठीक है। तो ये काला वाला करके आप लोग को दिखाया गया गेहूं उत्पादक क्षेत्र में कौन कौन है। फिर चाय उत्पादक क्षेत्र को फिर उसी तरह से बॉक्स को इस तरह से सेट कर दिया गया। तो ये जो है आप लोग का चाय उत्पादक देश पे दिखा दीजिएगा और एकदम गहरा काला करके दिखा दीजिएगा, डार्क ब्लैक करके दिखा दीजिएगा रबर उत्पादक क्षेत्र। तो रबर ज़्यादा नहीं दोस्तों, ये केरल के पास ही आप लोग को ज़्यादा शो करना है, ठीक है, क्योंकि वहीं पे इसका जो है प्रोडक्शन किया जाता है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चंस को आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन आगे जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दोगे उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पे ट्वेल्थ में हम लोगों का साथ छूट जा रहा है, आप लोग का जितना भी आप लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दीजिएगा दोस्तों वो सभी एग्जाम में ये सब सवाल आगे काम आएंगे। खास करके आप लोग जो सीयूईटी का एग्जाम देने वाले हैं उसमें मैप से संबंधित भर भर के सवाल पूछे जाएंगे। सीयूईटी का जो है तैयारी इस चैनल के माध्यम से जल्द स्टार्ट किया जाएगा। तो कौन कौन बच्चे सीयूईटी का फॉर्म भरे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आगे आप लोग का क्या सपना है, क्या आप लोग सोच के रखे हैं, किस चीज़ का आप तैयारी करना चाहते हैं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों मेरे तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट. आशा करते हैं ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल साबित हुई होगी। अगर हेल्पफुल साबित हुई है तो नीचे एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और टेलीग्राम चैनल पर जो है मैं दोस्तों कुछ और इंपॉर्टेंट मैप्स और क्वेश्चंस मैं शेयर कर दे रहा हूँ, उसको भी आप लोग एक बार स्टडी करके चले जाइएगा, ठीक है। तो मेरे तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट, ठीक है। आप लोग आके अपना एग्जाम रिव्यू जो है हमें इंस्टाग्राम में अपना वीडियो शेयर करके सेंड कर सकते हैं, या टेलीग्राम में भी अपना एक वीडियो शेयर करके सेंड कर सकते हैं कि अब तक जो है आप लोगों के साथ जो इस चैनल के साथ आप लोगों ने जुड़ा और जितना आप लोगों के साथ मेहनत किया तो आप लोग को इस चैनल से फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ उसके बारे में आप लोग एक रिव्यू वीडियो बना के भी मुझसे साझा कर सकते हैं। मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा कि आप लोग जो इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं और कैसा आप लोगों का विचार है वो भी मुझे जानने को मिलेगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।